दूसरा सवाल है कि क्या तीनों अमिर खान, सल्मान खान, शारू खान कभी तीनों एक फिल्म में देखे जा सकते तो कैसी फिल्म में आप अफोर्ड कर सो को तो आफर कर दो हाँ से वीडियो पूरे इंटरनेट पर चाही होई है जापा सारू खान को ट्रॉल किया अजारा है कि अम्मानी ने सारू खान का गमन तोड़ दिया और तीनों कानों को इस्टेश बना चाहिया लेकिन ये तो कुछ भी नहीं है ये साधी नहीं है कि अवर प्रिपेड़ नेंगे और मीडिया में जोरो सोरो से जल रहा है कि अम्मानी ने 1200 करोड रूपय कर्च किया ही है लेकिन मैं आपको बताऊं हुआ कि अम्मानी ने एक भी पेसा कर्च किया ही नहीं तो थो सायद आपको मेरी बात पर विश्वास नहीं हो रहा होगा तो आप इस वीडियो से जुड़े रहो और मैं आपको प्रूब कर दूँगा कि अम्मानी नेक भी पैसा कर्च किया ही नहीं है इस टेम पर बताया जा रहा है कि रियाना ने 50 करोड रुपर चार्ज किये रियाना की नेट वर्थ करीब करीब 10,000 करोड रुपर है तो अब अपने मन से सोचिए कि वो 50 करोड में नाचने के लिए क्यों आएगी कुछ तो बज़े होगी इन अमीरों के चोचले कोई नहीं समझ पाया है लेकिन मैं आपको समझाऊंगा तो प्लीस यार वीडियो में लाच तक जोड़े रहे है आपको बहुत नॉलिज मिलेगी अनन्तमानी और आधका मर्चांट की प्रिवेर्डिंग में देश बेदेश से ना जाने कितने लोग आए इनमें से कोच चेरे तो जाने पर चाने है जैसे के बिलिगेट्स, मार्क जकरवक, डॉनल्ड टरम्प की वेटी, रियाना और बॉस से चेरे है इस टैंप पर वो वीडियो बहुत बारे लो रही है कि जब अनन्तमानी अपने हाथ में एक बोच पेने हुए थे और मार्क जकरवक की बीवी उसे बार-बार देख रही थी तो मैं आपको बताता हूँ कि कौन सी थी वो गड़ी वो गड़ी थी रिचमेल्ड कमपनी की और इसकी प्राइस है 18 करोड रुपे जियां इतने में तो हम सब का घर जाएगा इस प्री बेडिंग में बॉल्लीवूड के सभी अपनिताओं को पुलाया गया लेकिन जानाता लोगों के लिए बस की गई लेकिन हमारे सादू खान और रनिवीर कपूर के लिए रॉयल स्लोश बेजी गई देश बिदेश के मेवानों के लिए ट्राइबेट जर्ट बुक किये गए और अम्मानी ने जामनागर की एरपोर्ट को जो पहले नेसलन था उसे पंदरा दिन के लिए इंटरनेसलन कर दिया अब तो भाई मुझे सिर्फ एक ही गाना यादा आ रहा है मयाक से अटके जामनागर में पहले एक दिन में पांच से छे प्लैन आते थे लेकिन साधी वाले दिन करीब करीब 140 प्लैन आए और जो लोग प्रिवेडिंग में पहुँचे उनका स्वागत खुद मुके सम्मानी ने किया लेकिन आने वाले लोगों के साथ नाने वाले लोगों की लिस्ट भी बारेल हो रही है पहले नमबर पर हैं ब्राट कोली जिनके परिवार में कोई बीमार है नमबर दो कारतिक आरेन जो की बूलबले है थरी की सूटिंग में बिजी है नमबर त्री रितिक रोसन जो कि भीमार है सबसे ज़्यादा बाइल हुए हैं तो वो हैं बिलिगेट्स और डॉली भाई बिलिगेट्स और डॉली भाई का वीडियो इंटरनेट पर खूब बाइल हो रहा है मार्ट जकरवक पहली बाद सांदर कुर्टे में देखे आपने पहले कभी उनकी ऐसी फोटो नहीं देखी होगी वो मेंसा टी सेट में देखते हैं सेलिवेरेट्यों ने खूब मौस किये मुगे सम्माई ने मोटा कर्चा किया ऐसा आपको लगता है इससे मैं आपको बाद में बताता हूँ लेकिन इससे पहले मुगे सम्माणी की वीडियो देखते हैं गाने काये दिल्जीत भाई ने पंजाबी सेर उन्होंने सेफ अले काने की वाई करीना कपिर को नचाया और यही नहीं बलकि हमारे साडू खान बेर्ग्राउंड डांस करते हूँ दिकाई दिये और इनके गाने पर विक्की कोसल भी नाशते हुए देखे और यही नहीं जब दिल्जीत भाई गाना गाना बंद कर रहे थे तब ही दूले राया ने खुद का की भाई 20 मिनट और लेकिन सब लोगों का ध्यान यहीं नहीं गया बलकि सबसे यहां ध्यान गया है रियाना के पास मुझे पता है कि आज से पहले रियाना को हर कोई नहीं जानता होगा लेकिन आज बच्चे बच्चे के मूँपर रियाना नाम चड़ा हुआ है और चड़े भी क्योंना रियाना डांस ही ऐसा करती है कि हर कोई देखता रह जाए और उन्होंने जानवी कपूर के साथ भी थुमके लगाए और सबसे बड़ी बात दूले राजा सल्मान कान को ऐसे उठा रहे हैं जैसे वो उनका बच्चा हो लेकिन कोई कर भी का सकता है क्योंकि जी हाँ यानि कि सिंगरों ने गेस्टों को खूब मया दलाया खूब इंजोई कराया खूब नचाया और मुकेस अ माइन एक्टिंग भी करके दिखाई जब ऐसी वोड़ी इंटरनेट पर अप्रोड की जाएंगी तो बाइरल तो होगी न मेरे भाई किसी भी चैनलों को कोलो तो अनंदम मानी की प्रिवेडिंग दो लोग आपस में बात कर रहे हैं तो वो है मुकेसमानी की साधी क्या मार्केटिंग की है मुकेसमानी ने मानना पड़ेगा उनकी सोच को जो सिंगर साधी में आई हुए थे उन्होंने कितने पैसे चार्च किये मैं आपको बताता हूँ दिलजीत ने लिए तीन करोड अर्जी सिंग ने लिए चार करोड और रियाना को तो आपको पता ही होगा तो आपको क्या लगता है कि इससे मुकेसमानी की जिम में गेरा गड़ा होगा होगा नहीं हम सबको लग रहा है कि अमानी ने बारा सो करोड रुपे कर्च किये कितने कर्च हुए केबल केबल 1200 रुपए तो क्या गया यार आप मुझे बताओ हमारे याद दो 1200 रुपए में कुछ होता ही नहीं है पंडे जी भी 200 रुपए मांगते है यानि कि रियाना 50 रुपए पफॉर्म कर गई दिल जीद ने लिए 3 रुपए पर जीद सिंग ने लिए की सगाई के लिए तो जाना पैसा कर्च कर दिया गया साले मारे या तो पूरी जिंदीगी कमाई लगा देते हैं साधी में फिर भी बैंक से लोन लेना पड़ता है दोस्तों ये तो केबल अनंत अम्मानी की सगाई थी साधी तो अभी बांकी है मेरे दोस्त जब सगाई में 1200 और इसलिगी में 700 कोलड रुपे कर्च हुए है तो साधी में तो पैसों की बार्झ होने बाली है कुछ भी योग गुजराती आदमी गुजराती होता है सीरियल में जेटा लाल और रियल में अम्मानी ईन गुजराती लोगों की तो मौज है दो जैर 18 में 59.9 बैटी की साधी में साड़े साथ सो कोड़ों पर कर्च किये थे और इसमें भगवान जाने और मैं आपको मिलता हूं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए जै हिंज जै वारत और प्लीज यार सस्क्राब करके जाना